आज देश के लिए एक बहुत बड़ा दिन है, माँ भारती के कुछ बेटों को याद करने का दिन है। और ये दिन तक मैं पहुँचूँ उससे पहले जो ये तस्वीरें आपको दिखाई दे रही है, rajsamand नगर परिषद में सौंदर्यीकरण का एक लंबा चौड़ा काम चल रहा है, काफ़ी समय से चल रहा है। उन तस्वीरों के साथ कोई एक ऐसा चित्र है जो शायद हमें सीधे सीधे आज के इस दिन से जोड़ता है। जैसा कि हम सभी को पता है, माँ भारती ने आज अपने तीन लाल खो दिए थे, या मैं कहूँ कि माँ भारती के तीन लाल आज अपनी मातृभूमि के लिए हंसते हंसते फांसी के फंदे पर झूल गए थे। हम सभी जानते हैं, शहीद आज़म bhagat singh, शहीद sukhdev, शहीद Rajguru. मैं जब इनके नाम भी लेता हूँ ना, तो ऐसा महसूस होता है कि कैसे कोई इतना जुनूनी हो सकता है। मात्र 23 साल की उम्र में तीनों हंसते हंसते उस फांसी के फंदे तक झूल जाते हैं। वो बात अलग है कि आज उस कुर्बानी की बदौलत आज़ाद हुए भारत में हम ये विमर्श करते हैं, हम ये चर्चा करते हैं कि भैया राष्ट्रगान हो तो हमें खड़े होना चाहिए नहीं चाहिए। हम कई बार ये विमर्श करते हैं कि भारत माता की जय बोली जानी चाहिए नहीं चाहिए। हाँ, उस आज़ाद भारत में हम विमर्श करते हैं कि अभिव्यक्ति की आज़ादी के अंदर भारत तेरे टुकड़े होंगे, ये भी आता है क्या? खैर, जिन लोगों ने अपने आप को इस माँ भारती पर न्योछावर कर दिया ना, उनके लिए कभी कोई विषय रहा ही नहीं। उनके लिए सिर्फ इस मातृभूमि के हित, हक और उसकी आज़ादी की बातें उनके जहन में रही होगी। और ये सौंदर्यीकरण के माध्यम से मैं जब जोड़ता हूँ तब ये एक तस्वीर सीधे सीधे हमको एहसास दिलाती है कि ये जो सौंदर्यीकरण का कार्यक्रम चल रहा है, इस कार्यक्रम के बदौलत ये आज का एक विशेष दिन था, उस विशेष दिन पर बनती हुई ये विशेष तस्वीर यकीनन इन विशिष्ट और मैं कहूँ श्रेष्ठतम व्यक्तित्वों को हमसे रूबरू करवाती रहेगी। और एक ख्याल ये भी आता है कि क्योंकि सौंदर्यीकरण का काम चल रहा है और जैसे ही मैं इधर से गुजरा धोइंदा के बस स्टैंड के पास से, तो मुझे तस्वीर देखकर महसूस हुआ कि जब इस तस्वीर को बनाया जा रहा होगा उन लोगों के मन में क्या ख्याल होता है। और जब मैं आके रुका तो बड़ा ही अच्छा विषय मुझे लगा कि मेरे परिचित विष्णु चरण जी वो इस पेंटिंग को बना रहे थे, बड़े ही अच्छे। हालांकि इनकी जो कला है वो तो आप ही देख रहे हैं, मगर जो नहीं देख पा रहे वो भी मैं आप तक पहुंचाऊं उनसे बात करने से पहले कि बड़े अच्छे कवि हैं, हमारी काव्य गोष्ठी के ग्रुप में जुड़े हुए हैं और बड़े ही खूबसूरत तरीके से ये रोज़ रामायण से जुड़ी पंक्तियाँ भेजते हैं, अच्छी रचनाएं करते हैं। और उनसे मैं सीधा सीधा एक सवाल पूछूंगा। विष्णु जी, सबसे पहले तो आपका rajsamand express में स्वागत है।
जी सर।
मैं ये जानना चाह रहा था आपसे कि आज एक जो आप तस्वीर इस दीवार पर उकेर रहे हैं उनसे जुड़ा हुआ दिन है, हर एक भारतीय के दिल से जुड़ा हुआ दिन है।
जी सर। जी। जी।
हर एक भारतीय सोशल मीडिया के माध्यम से या किसी भी प्रकार से कोशिश कर रहा है कि अपने इन वीरों से जुड़ सके, और आप यहाँ साक्षात ये तस्वीर उकेर रहे हैं, इतनी खूबसूरत पेंटिंग आपने बनाई है, क्या भाव होते हैं उस वक्त मन में?
सर भाव तो ये है कि मिट जाते जो मातृभूमि पर रचते हुए इतिहास है, मस्तक धूल चढ़ाने जिनके झुक जाते आकाश है। ऐसे लोग जो देश, धर्म और संविधान के लिए अपने प्राणों की आहुति देते हैं, उनके कदमों की धूल को चूमने के लिए आसमान खुद बारिश बन के उतरता है और उनके चरणों की धूल को अपने मस्तक पर लगाता है। तो मेरा सौभाग्य है कि मुझे इन महापुरुषों के चित्र बनाने का अवसर मिला है और rajsamand ने जो काम शुरू किया है सौंदर्यीकरण का, ये बड़ी प्रसन्नता की बात है। इससे शहर की दीवारें सुंदर होगी, स्वच्छता में भी चार चांद लगेंगे। जी
ये जो चीज़, जो इनका जवाब था, आप समझ ही गए होंगे कि किस प्रकार से कवि हृदय है। एक चीज़ मैं और जानना चाहता था, थोड़ी सी मेरे में जिज्ञासा हो रही है कि क्योंकि आज ये जब पेंटिंग आप बनाते हैं, आप बड़ी अच्छी तरीके से हम इन चीज़ों में निपुण हैं, मगर ये आज एक विशेष दिन पर ये विशेष तस्वीर बना रहे हैं, तो ऐसा नहीं लगता कि यार बस आज डूब के करना ये काम?
सत्य बात है, सत्य बात है। एक कलाकार की भावनाओं को कवि हृदय के जो लोग होते हैं वही समझ सकते हैं, और आप स्वयं साहित्यकार हैं तो आप चित्रकार की भावनाओं को समझे हैं, बड़ी प्रसन्नता की बात है। और आज इच्छा यही होती है कि सुखदेव राजगुरु ही नहीं बल्कि डॉक्टर हेडगेवार, गुरु गोलवलकर, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, इन सब के चित्र बनाए जाए और सबको एक साथ श्रद्धांजलि दी जाए। जी।
ये जो कुछ भाव यहाँ से लेकर आने की कोशिश कर रहा था, मगर एक चीज़ जो मैं बार बार हर एक मंच से कहने की कोशिश करता हूँ कि इन तस्वीरों को इस दीवारों से दिल तक पहुँचाने की भी आवश्यकता है। और एक मुझे कुमार विश्वास की एक बड़ी अच्छी पंक्ति याद आती है कि जब शहीद स्वर्ग में जाते होंगे ना, तो भगवान भी कहते होंगे यार हमारा हीरो आ गया आज, वहाँ का वातावरण ये होता होगा। तो अब ये कोशिश जो इन दीवारों के माध्यम से नगर परिषद कर रही है, यकीनी तौर पर बड़े ही साधुवाद की वो पात्र है, बड़े ही धन्यवाद की वो पात्र है, मगर कहीं ना कहीं व्यवस्था को, इस शिक्षा प्रणाली को और हमारे संस्कारों को, परिवारों को, तमाम लोगों को एक बीड़ा उठाना पड़ेगा। जैसा कि मैंने कहा कि इन तस्वीरों को दीवार से दिल तक पहुंचने की ज़रूरत है, लोगों तक पहुंचना चाहिए कि कैसे 23 साल की उम्र में एक युवा, कैसे अपने 3 साथी एक साथ, कैसे माँ भारती के 3 पुत्र हंसते हंसते बिना किसी स्वार्थ के, आज़ादी भी नहीं देखी उन लोगों ने तो, मगर हम लोगों को आज़ाद करवाने के लिए उस फंदे पर झूल गए। तो ये आज़ादी, इसके मूल्य को हमको समझना होगा और इसके मूल्यों को कुछ इस प्रकार से बढ़ाना होगा ताकि कहीं हमें अगर bhagat singh, सुखदेव, राजगुरु सहित तमाम शहीद, तमाम क्रांतिकारी निहार रहे हो, देख रहे हो, तो उन्हें एहसास हो कि भारत उनको याद करता है, भारत उनको आज भी अपने दिलों में जिंदा रखे हुए हैं। जुड़े रहे rajsamand express से। धन्यवाद।